हेलो फ्रेंड मैं हो निशा और स्वागत है आपका हेल्पिंग लाइफ टिप्स में आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ गर्भासे में होने वाली सूजन के बारे में किन कार्डों से आपके गर्भासे में सूजन हो जाती है और कौन-कौन से ऐसे घरेलू उपाए हैं जिसकी हेल्प से आप अपनी गर्भासे के सूजन को ठीक कर सकती है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गर्भासे को आम तोर पर महिला की कोक या बच्चेदानी के नाम से जाना जाता है ज्यादा तर महिलाओं के गर्भासे का आकार 2.5 इंच से लेकर 3.5 इंच तक होता है गर्भासे का आकार एक नासपाती के जैसा होता है गर्भासे में सूजन या महिला के बच्चेदानी में असमानी बृद्धी, प्रेगनेंसी और फाइब्राइट के कारण होती है जैसे ही गर्भासे में सूजन होती है, महिला के पेट के निशले इसया में भारीपन महसूस होता है, और उल्जन सी होने लगती है वैसे तो शुर्वाती दिनों में कोई खास लख्षड नहीं दिखाए देते हैं लेकिन सूजन होने के बाद महिला कोप्रियर्ट में तेज ब्लीडिंग होती है और बोडी पेंट भी रहता है गर्भासे में सूजन कई करड़ों से हो सकती है इसलिए जैसे जैसे समय बीटता जाता है इसके लच्छड भी मसूस होने लगते है फाइबराइड के करड़ भी कभी कभी गर्भासे में सूजन हो जाती है गर्भासे में सूजन होने का सबसे मुख्य करड़ फाइबराइड होता है फाइबराइड एक नान कैंसर ट्यूमर होता है जो गर्भासे के अंदर और बाहर गार्ट के रूप में मौजूद होता है ये गार्ट 30-40 बर्स की महिलाओं में ज्यादातर होती है आइब्राइड होने का कारण महिला का आर्मोन का उतार चड़ा और कभी-कभी या अन्वनसिक कारणों से भी हो जाती है इसकी वज़से गर्भासे में सूजन आ जाती है एडिनो मायोसिस की वज़से भी आपके गर्भासे में सूजन हो सकती है एडिनो मायोसिस एक ऐसी इस्तिती है जिसमें गर्भासे की परत जिसे एंडोमेटियम के नाम से जाना जाता है वो गर्भासे की दिवार बाहरी परत की और बढ़ने लग जाती है अधिक उम्र की महिलाओं में यह एक आम समस्या होती है एडिनो मायोसिस होने पर महिला के गर्भासे में एस्ट्रोजन बनना बंद हो जाता है और इसके कारण सुजन आम तोर पर उन महिलाओं में होती है जिनकी इसी सेक्षन से डिलिवरी हुई है PCOS की वज़े से भी गर्भासे में सुजन हो सकती है अगर किसी महिला को PCOS की समस्या है तो उसके गर्भासे में सुजन हो सकती है यह आमतोर पर सний में हार्मोनल इंबैलेंस के कारण होता है, जिसकी वज़से आपकी priest irregular और असामानी हो जाती है, जिसके कारण गर्वासिय में सूजन हो जाती है, endometrium cancer की वज़से भी गर्वासिय में सूजन हो सकती है, यह समस्या होने पर आप सुरुवाती स्टेज में ही डाक्टर के पास जाकर जात जरूर करवाएं यो निशे असामाननी रूप से ब्लेडिंग होना इस समस्या का मुखलचर होता है कभी-कभी मेनोपाज होने पर भी गर्भास में सूजन आ जाती है मेनोपाज होने से पहले महिलाओं के सरील में काफी ज़्यादा उतार चड़ा होता है वो भी बहुत तेजी से होता है जिसके कारण गर्भासे का कार बढ़ा हो जाता है और इसमें सूजन आ जाती है चुकिय अस्थाई नहीं होती है और पूरी तरह से मेनोपाज होने के बाद गर्भासे निवास्तवी का कार में आ जाता है ओवेरियन सिस्ट के कारण भी गर्भासे में सूजन हो सकती है जैसा की नाम से ही असफस्ट है यह समस्या होने पर गर्भासे के अंदर छोटे छोटे सिस्ट बन जाते हैं जिसमें फ्यूर भरा होता है, इसकी वज़ा से लगातार कमर में दर्द बना रहता है, और प्रियट के दोरान ज्यादा ब्लीडिंग होने लगती है, और गर्भासे में भी सूजन आ जाती है, गर्भासे में सूजन के लच्छड क्या होते हैं, किस तरह से आप समझ सकते हैं कि बच्चे दानी यानि गर्भासे में सूजन हो गई है, महिलाओं के पेट में तेज क्रेंप हो सकता है, प्रियट ज्यादा दर्द के साथ या ज्यादा ब्लीडिंग के साथ हो सकती है, प्रियट के निचले हिस्से में भारीपन मसूस हो सकता है, प्रियट के दोरान ज्यादा ब्लीडिंग होने के कारण सरीर में खून की कमी हो सकती है जिसे हम एनीमिया भी कहते हैं सरीर कमजोर और पीला पढ़ने लगता है कमर के आसपास के हिस्सों पर ज्यादा चर्थ भी चमा होने लगती है गर्भासर पर ज्यादा दबाव परना और इसकी आकार में परिवर्तन दिखाए देने लगता है पेलवी केरिया में ज्यादा एठन मसूस हो सकती है कब्ज बन सकती है पैरों में दर्द, एठन और सूजन हो सकती है पूरे सरीर में असमान निदर्द मसूस हो सकता है बार बार यूरीन पास करने के लिए जाना पड़ सकता है योनी शेपानी आना मेनो पास के बाद भी ब्लीडिंग होना रिलेशन के दोरान दर्द होना प्रियट के दोरान ठक्का बनना हिसाब करने में कठनाई होना, अस्थन कोमल होना, मुहासे होना और चेहरे पर बाल आना, मोटापा तेजी से बढ़ना ये सारे लच्छड हैं जो ये संकेत देते हैं कि आपके गर्भासे में सूजन आ चुकी है तो चलिए अब बात करते हैं कि गर्भासे की सूजन आप कैसे घर बैठे ठीक कर सकते हैं पहला सोया मिल्क सुबह नाश्ते से पहले एक चम्मत सहद के साथ दो तीन चम्मत सोया मिल्क का सेवन करने से गर्भासे की सूजन दूर हो जाती है सहद में सुजन, जलन और दर्द दूर करने के गुड़ पाय जाते हैं और ये गर्भासे के फाइवराइट को कम करता है तीन हफते लगातार सहद और सोया मिल्क का सेवन करने से गर्भासे की सुजन ठीक हो जाती है दूसरा हल्दी वाले दूद के बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा हल्दी वाला दूद भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है इस समस्या को ठीक करने में आधा चम्मच हल्दी को एक चम्मच देशी गी में फ्राइ कर लें इसके बाद इस हल्दी में एक गिलाश दूद मिलाएं चार-पांच किस्मिस और दो चम्मच पिसा अक्रोट को दूद में मिलाकर अच्छी तरह से उबाल लें दो हपते तक लगातार इन सामग्रियों को दूद में मिलाकर सेवन करने से करभासे की सुजन जल्दी ठीक हो जाती है तीसरा अक्रोट अक्रोट भी बहुत फायदेमंद होता है गरभासे के सुजन में करभासे को स्वस्थ रखने और सुजन से बचाने के लिए शरीर को एक स्वस्थ फेट, एसेंसियल विटामीन और खनीज की जरूरत होती है अक्रोट में ओमेगा थ्री और एंटी आक्सिडेन पाय जाते हैं शरीर को स्वस्थ रखते हैं अक्रोट में एंटी इंफ्लामेट्री गुड होते हैं इसलिए हपते में तीन दीन, एक महीने तक मुठी भर अक्रोट खाने से गर्भासे की सुजन कम हो जाती है मुलेठी मुलेठी किस तरह से आपके गर्भासे की सुजन पर काम करती है? चलिए जानते हैं गर्भासे में तरल पदार्थ और मुकस का अधिक उत्पादन होने से गर्भासे में सुजन आ जाती है मुलेठी मुकस पैदा करने वाली ग्रंथियों को वादित करती है जिसके कारण गर्भासे की सुजन ठीक हो जाती है पचास ग्राम मुलेठी के लकडियों को पीश कर पाउडर तयार कर लें और काच की बाटल में भर कर रख लें रोजाना एक चौथाई चम्मच मुलेठी पाउडर को पानी के साथ एक महिने तक खाएं गर्भासे की सूजन ठीक हो जाएगी जल्दी अलसी अनि फ्लैक्सीड यह बहुत फायदेमंद होती है यह सरीर में मौझूद विसाक्त पदार्थों को बाहर निकालने और गर्भासे के सूजन को दूर करने में अलसी के वीज बहुत फायदेमंद होते हैं अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिट पाये जाता है जो सरीर के आंतरिक अंगो को सूजन को कम करने में मदद करता है मेथी एक या दो चम्मच पीशी मेथी को एक गिलास दूद में तब तक उबालें जब तक की दूद आधा ना हो जाए इसके बाद दूद को ठंधा करके रोजाना रात को सोने से पहले पिए ऐसा करने से भी गर्भासे की सूजन ठीक हो जाती है इसके अलावा अरंडी के पत्तों की एक बहुत ही कारगर टिप है अरंडी के पत्तों को पानी में उबाल कर उसके पानी में रूई को डूबो कर अपने प्राइबेट पार्ट पर रखना है जिससे जो आपके गर्भासे की सुजन है वो एक हपते के अंदर ही खत्म हो जाती है बहुत ही फारदेमन टिफ है इसे जरूर फालो करिएगा इसके अलावा गर्म पानी को वाटल में भर कर अपने पेल्बिक एरिया की सिकाई कर सकते हैं इससे काफी हद तक आपको अराम मिलेगा ये सारी टिफ्स जो मैंने आपको बताई हैं ये सारी ट्राइएंड टेस्टेड हैं और ये सभी चीजे भी आपको आसानी से मिल जाएंगी इनका यूज करके आप अपने गर्भासे की सुजन को ठीक कर सकती हैं तो फ्रेंड ऐसी ही इन्फार्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर पेस करके अल कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहें